मोती आबिंद के टरैक्ट मोती आबिंद आखो का एक सामान यरोग है प्रायह पच्पनवर्ष की आयू से अधिक के लोगों में मोती आबिंद होता है मोती आबिंद विश्वभर में अंधहत्व के मुख्य कारण है 60 से अधिक आयू वालों में 40 प्रतिशत लोगों में मोतियाबिन्ध विक्सत होता है। शल्यक्रिया ही इसका एक मात्र इलाज है, जो सुरक्षितेवमासान प्रक्रिया है आँखों की रेटिना दूरस्थित वास्तु को देखने में सहायता करती है। धीरे धीरे आँखों के लेंस अपनी पारदारिशिता खो देते हैं और इनसान को दिखाई नहीं देता है। इस तरह रेटिना का धुन्धलापन ही मोतियाबिन्ध होता है। सामान नितया मोतियाबिंद शल्य अचिकित्सा से ही सही होता है, फिर भी जिन्हे मोतियाबिंद की शुरुवात है वो निम्न प्रयोक से अपने आखों की रोशनी की सुरक्षा कर सकते हैं. मोतियाबिंद के लक्षन बार बार चश्मे का नंबर बदल जाना आखों की रोशनी कम हो जाना आखों से धुंदला दिखाई देना चीजे दोहरी दिखाई देना हलकी रोशनी तेज प्रतीत होना रात के समय रोशनी कम होने पर दिखाई ना पड़ना मोतियाबिंद के उपचार का सरल देशी उपाए पलाश्टेशू के पत्ते का और कांखों में डालने पर नए मोतियाबिंद को समाप्त होने में लाब मिलता है यदि आदमी को धुंदला दिखाई पड़ता है तब भी इस प्रयोग से उसे साफ दिखाई पड़ने लगता है गुलाब जल में पुनार नवा विश्खप्रा को घिसकर उसका अनजन लगाने से मोतियाबिंद का रोग सही हो जाता है मोतियाबिंद की सरजरी कब करवानी चाहिए सरजरी तब करनी चाहिए जब मरीज को अपनी पसंद की चीजें करने के लिए परियाप्त दिखाई न दें यदी दृष्टी केवल कुछ धुंधली हो तो मोतियाबिंद का इलाज करने की आवश्यक्ता नहीं होती है बस चश में बदलने से दृष्टी के सुधार में मदद मिलती है लेकिन केवल थोड़े समय के लिए मोतियाबिंद का होमियोपैथिक उपचार मोतियाबिंद समाप्त हो जाता है सिर्फ दो बूंद उपियोग करने से सिनेरेरिया मेरिटिमा यह होमियोपैथ में मोतियाबिंद की पेठंच दवा है यदि किसी आदमिया औरत को मोतियाबिंद हो जाता है तो इस दवा का रोज दो बूंद दिन में तीन बार लगतार चार से पांच महीने आँखों में डालने पर मोतियाबिंद की बीमारी जड़ से समाप्थ हो जाती हैं. यहां इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि थोड़े दिन के प्रयोक से इस दबा से लाब नहीं होता है. इस दावा को आँखों में डालने के साथ यदी किसी भीतरी दावा का भी सेवन किया जाए तो ज्यादा लाबकारी होता है. मोतियाबिंद को रोकने की उत्तम होमियोपैथिक दवा है साईलीसिया. यदी रोगी को मोतियाबिंद हो और उसे दिन के समय तकलीफ होती है. रोगी को सूरिकी रोशनी बिलकुल बरदाश्त नहीं होती है. मोतियाबिंद का रोगी आखबंध नहीं कर सकता है क्योंकि उसके आखबंध करने पर भयंकर दर्द होता है। यदी रोगी का धातुगत लक्षन साइलीसिया का है तो इसका अधिक दिनों तक व्यवहार करने पर बीमारी में आराम होता है। और आराम ना भी हो तो भी कम से कम मोतियाबिंद का बढ़ लक्षन क्या होता है? इसके रोगी का धात उगत लक्षन क्रमश, इस प्रकार होता है. इसके रोगी का हाथ और पाउव पतला पतला जब की पेट मोटा निकाला हुआ होता है. रोगी का सिरप एक शाकृत बड़ा होता है. एकाएक, देखने की शक्ति के कम हो जाने पर. आख की रोशनी वापिस लाने की होमियोपैतिक दवा सीपिया. आपको यह जानकारी होना अतियवशक है कि यदी सामान्य व्यक्ति की अचानक देखने की शक्ति का लोप हो जाए, साथ ही सुभा और शाम आख से ठंडा पानी गि बिन्द की बीमारी हो जाती हैं. आखों में खोचा मारने की तरह दर्द होता हैं. आखों में करकराहट होती हैं, साथ ही आखों को रगरने पर तकलीफ होती है. यदी रोगी आखों को ठंडा पानी से धुलता है तो उसे आराम महसूस होता है. कभी कभी आखों की रोशनी धु उंधली हो जाती है। सीप्यस्त्रियों के नानप्रकार की बीमारी में लाभ दायक और एक इंटी-सोरिक दवा है। आख के लेंस में चोट लगने के बाद साप दिखाई ना पढ़ने के उत्तम होमियोपैथिक दवा है सेनेगा। भारत में सेनेगा वरिक्ष को साप काटने की दवा के रूप में उपियोग किया जाता है। इस दवा के रोगी को आख और नाक में मिर्च पीस कर लगा देने की तरह जलन होती है। इसमें रोगी को एक चीज दो दिखाई पड़ती है। प्राय, एसा तब होता है जब रोगी की आखों में चोट लग जाए। या मोतिया बिंद के आपरेशन के बाद कुछ लेंस का चूरन रह जाए। ऐसी दशा में रोगी को सेनेगा के प्रयोग से लाब हो जाता है। इसकीती से आदो सो शक्ती का प्रयोग किया जा सकता है। चिकित सकी या परामर्ष के अनुसार दवा का सेवन करना हितकारी है। आखों से गदलापन दिखाई पढ़ने की उत्तम होमियो दवा है नैफुथलिन। यदि आखों में की समस्या है तो इस दवा के प्रयोग से मोतिया बिंद समाप्थ हो जाता है। यदि रोगी के रेटीना पर पेच की समस्या है तो इस ताकि दशा में भी यह दावा फायदा करती है। संक्षिपत रूप में हम यह कह सकते हैं कि soft cataract, opacity, deposit and patches on retina, embryopia में यह दावा फायदा करती है। उपर प्रदान की गई जानकारी मात्र knowledge growth के लिए है। किसी भी दवा के प्रयोक से पहले डॉक्टर से consult जरूर करें। विडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेला आइकॉन को दबाना न भूलें ताकि हमारी latest विडियो की notification आपको सबसे पहले प्राप्त हो। आप अपने सुझाव हमें comment करके जरूर बताएं। धन्यवाद।